आज के चैप्टर का नाम है Everything I Need to Know I Learned in the Forest और इस चैप्टर को लिखा है Vandana Shiva ने। सबसे पहले हम Vandana Shiva जी के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। इनका बर्थ फिफ्थ नवंबर 1952 में हुआ। यह एक इंडियन स्कॉलर हैं, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं और इन्होंने biodiversity को एनकरेज करते हुए काफ़ी काम किया है। Biodiversity होता है all different kinds of life which you find in one area, जैसे जानवर, पेड़ पौधे एंड इवन बैक्टीरिया एटसेट्रा। यह सभी स्पीशीज और ऑर्गेनिजम्स डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक दूसरे के साथ काम करते हैं ताकि धरती पर बैलेंस बना रहे। तो हम कह सकते हैं कि biodiversity एनवायरनमेंट में संतुलन लाने के लिए बहुत आवश्यक है और Vandana Shiva जी ने biodiversity को एक नियम के तौर पर अडेप्ट किया है। जो एसे आज हम करने वाले हैं उसको लेखिका ने येस नामक मैगजीन के लिए 2012 में लिखा था और इन्होंने बहुत सी किताबें भी लिखी हैं जिनमें से कुछ के नाम इस प्रकार हैं: Stolen Harvest, The Hijacking of the Global Food Supply, Earth Democracy, Justice, Sustainability and Peace, Soil Not Oil and Staying Alive, etcetera. इस एसे का आखिरी हिस्सा लेखिका द्वारा लिखित फॉरेस्ट एंड फ्रीडम में से लिया गया है। इस एसे में लेखिका हमें पर्यावरण, जिसे इंग्लिश में एनवायरनमेंट कहते हैं, के बारे में बताती हैं। साथ ही वह यह भी बताती हैं कि उन्होंने जंगल यानी फॉरेस्ट में क्या-क्या सीखा। जैसे उन्होंने सीखा डाइवर्सिटी यानी विविधता और वैरायटी। फिर उन्होंने सीखा फ्रीडम, जिसे हम हिंदी में कहेंगे आज़ादी, और उन्होंने सीखा कोएग्जिस्टेंस यानी सबका एक साथ मिलजुल कर रहना। एक साथ किसका रहना? पशु पक्षियों का, पेड़ पौधों और मनुष्यों का एक साथ मिलजुल कर रहना, इसको यहाँ पर कोएग्जिस्टेंस कहा गया है। वह लिखती हैं, The forests teach us the values of diversity, freedom and coexistence. तो फॉरेस्ट हमें क्या सिखाता है? According to Vandana Shiva, forest हमें डाइवर्सिटी, फ्रीडम एंड कोएग्जिस्टेंस सिखाता है।
हर मनुष्य अपनी लाइफ में बहुत कुछ सीखता है। कुछ हम फॉर्मल एजुकेशन से सीखते हैं और कुछ इनफॉर्मल। अगर हम कहें कि हम सब कुछ स्कूल और कॉलेज में ही सीखते हैं तो ये कहना गलत होगा, क्योंकि ज़िंदगी में बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हम रियल लाइफ से लेते हैं। कई बार एक आम इंसान जो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है या फिर बिल्कुल अनपढ़ है, वह भी हमें ज़िंदगी के बहुत अच्छे लेसन्स सिखा जाता है। लेखिका ने भी अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस से बहुत कुछ सीखा। उन्होंने गढ़वाल के जंगलों में रहने वाली अनपढ़ महिलाओं, यानी अनएडुकेटेड विमेन से पर्यावरण के बारे में सीखा। प्रेजेंटली गढ़वाल भारत के उत्तराखंड प्रदेश में स्थित एक जगह है जो हिमालय पर्वत के फुटस्टेप्स पर है। उन्होंने जंगलों में पाए जाने वाली विविधता, यानी डाइवर्सिटी ऑफ लाइफ फॉर्म्स के बारे में सीखा और यह भी जाना कि डाइवर्सिटी लाइफ का एक बहुत ज़रूरी अंग है। लेखिका ने इन महिलाओं के साथ रहकर यह जाना कि धरती हमारी माँ है। हम धरती में से रॉ मटेरियल पाने के लिए उसे पूरी तरह से एक्सप्लॉइट करते हैं, लेकिन हमें धरती का इतना दुरुपयोग यानी मिसयूज नहीं करना चाहिए और प्रकृति के साथ सद्भावना यानी पीस और हारमोनी के साथ रहना चाहिए। तो ये आ, कुछ इंट्रोडक्शन थी लेखिका के बारे में और अब हम इस चैप्टर की व्याख्या शुरू करते हैं जिसका नाम है everything I need to know I learned in the forest. Chapter की फर्स्ट लाइन में लेखिका अपनी ecological journey के बारे में बताती हैं जो हिमालय के जंगलों से शुरू हुई। अब सबसे पहले हम इकोलॉजी का अर्थ जानेंगे। Ecology is a branch of science. Ecology एक तरह की साइंस है जिसमें हम जीव समुदायों का, यानी जो भी जीवित चीजें वातावरण में होती हैं, वह जानवर हो सकते हैं, पेड़ पौधे हो सकते हैं और इंसान भी हो सकते हैं। तो इन्हीं सब जीव समुदायों का उनके वातावरण यानी एनवायरनमेंट के साथ जो संबंध है, जो रिलेशन है, उसकी स्टडी करते हैं। किसमें? इकोलॉजी में। इंग्लिश में हम इसे ऐसे डिफाइन करेंगे कि ecology is the study of organisms and how they interact with the environment around them. यह मतलब हो गया इकोलॉजी का।
Now coming back to the chapter, लेखिका बताती हैं कि उनकी ecological journey हिमालय के जंगलों में शुरू हुई। उनके पिता एज अ फॉरेस्ट कंजर्वेटर नौकरी करते थे। फॉरेस्ट कंजर्वेटर होता है जंगल का रखवाला, जंगल की रक्षा करने वाला ऑफिसर। और उनकी माँ एक किसान थी। उनकी माँ ने पेड़ पौधों और जंगलों के ऊपर कई गाने और कविताएँ लिखी, जो वह अपने बच्चों को भी सुनाती थी। इन्हीं गानों और कविताओं को सुनकर लेखिका बड़ी हुई। लेखिका के माता पिता दोनों ही जंगल के करीब रहते थे, उससे प्यार करते थे। उन दोनों का प्रोफेशन ही कुछ ऐसा था। लेखिका जंगलों के आसपास रहकर ही बड़ी हुई, इसलिए जंगलों के प्रति उनका प्यार स्वाभाविक था। वह लिखती हैं कि it is from the Himalayan forests and ecosystems that I learned most of what I know about ecology. इस चैप्टर में एक मूवमेंट का काफी मेंशन होता है और इस मूवमेंट का नाम है chipko movement. Chipko movement ने लेखिका की जिंदगी में एक अहम रोल प्ले किया है। वह लिखती हैं, my involvement in ecology movement began with Chipko. Chipko movement क्या थी, इसके बारे में जानना बहुत जरूरी हो जाता है। तो चिपको एक बहुत फेमस मूवमेंट है जो 1970s में शुरू हुई। 1970s के दशक में काफी मात्रा में डिफॉरेस्टेशन होता था। डिफॉरेस्टेशन होता है पेड़ों को काटना। इस वजह से जंगल खत्म होते जा रहे थे। इस एसे में लॉगिंग शब्द का भी इस्तेमाल किया गया है। लॉगिंग का मतलब होता है जंगल में लगे हुए पेड़ों को काटना। यह पैसा कमाने का जरिया है क्योंकि फिर इन कटे हुए पेड़ों को बाजार में बेचा जाता है। 1970 के दशक में गढ़वाल के जंगलों में लॉगिंग और डिफॉरेस्टेशन काफी मात्रा में की जाने लगी। इसके कारण इस क्षेत्र में कई तरह की प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो गई, जैसे लैंडस्लाइड्स, फ्लड्स, साथ ही पानी, खाने और ईंधन की कमी भी लोगों को सताने लगी। क्योंकि खाने पीने और ईंधन की पूरी जिम्मेदारी औरतों की थी। अंधाधुंध डिफॉरेस्टेशन और लॉगिंग का सीधा सीधा असर गांव की इन्हीं गरीब और अनपढ़ औरतों पर पड़ने लगा। अब इन महिलाओं को इन बेसिक नीड्स की खोज में काफी दूर तक चलना पड़ता, जिससे इनका बहुत समय बर्बाद होता और साथ में इन पर बर्डन भी बढ़ता जा रहा था।
चिपको एक नॉन वायलेंट मूवमेंट थी जिसे श्री सुंदर लाल बहुगुणा जी ने डिफॉरेस्टेशन की अगेंस्ट शुरू किया था। 1970 के दशक में हिमालय के गढ़वाल क्षेत्र में रहने वाली किसान महिलाओं ने इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। इन महिलाओं को जंगलों की असली कीमत मालूम थी। इनके लिए तो जंगल में लगने वाली घास और पेड़ पौधे इनके जानवरों का चारा थे। गिरी हुई लकड़ी को इकट्ठा कर इनके चूल्हों में आग जलती थी और वहाँ के झरनों के पानी से इनके घरों का कामकाज होता था। उनके जीने का सहारा केवल एकमात्र जंगल ही तो थे। इसलिए इन जंगलों को बचाने का बीड़ा भी इन किसान महिलाओं ने अपने जिम्मे ले लिया। जब लॉगर्स पेड़ों को काटने के लिए आते तो ये सभी महिलाएँ पेड़ों को चिपक जाती। इन्होंने ऐलान किया कि पेड़ काटने से पहले लॉगर्स को इन महिलाओं को काटना होगा। So Chipko movement was a non-violent response to the large-scale deforestation that was being done in the Garhwal region of Himalayas. Vandana Shivaji also got actively involved in Chipko movement. उन्होंने स्वयंसेवक यानी वॉलंटियर के तौर पर इस आंदोलन को ज्वाइन किया। अपनी छुट्टियों के दौरान वह इन्हीं जंगलों में पहुँच जाती और सभी महिलाओं के साथ पद यात्रा में हिस्सा लेती। इसके अलावा उन्होंने डिफॉरेस्टेशन की एक्टिविटीज़ को प्रॉपरली डॉक्यूमेंट किया, यानी कागज़ी कार्रवाई भी की। लेखिका ने chipko movement में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और इसकी पब्लिसिटी करके पूरे देश के लोगों को इस आंदोलन की जानकारी दी। chipko movement से संबंधित एक ड्रामेटिक इंसिडेंट के बारे में भी लेखिका बताती हैं। ड्रामेटिक का मतलब होता है नाटकीय या फिर full of action and excitement. तो यह ड्रामेटिक इंसिडेंट हुआ 1977 में हिमालय के एक गाँव अदवानी में। गाँव की एक महिला जिनका नाम था बचनी देवी, उन्होंने यह आंदोलन अपने ही पति के अगेंस्ट शुरू किया क्योंकि उनके पति को जंगल के पेड़ काटने का कॉन्ट्रैक्ट मिला था। बचनी देवी भी गाँव की बाकी महिलाओं की ही तरह पेड़ों को काटने के विरोध में थी। पेड़ों को काटने के लिए जब अधिकारीगण वहाँ पर पहुँचे तो बचनी देवी ने गाँव की बाकी महिलाओं के साथ जलती हुई मशालें हाथ में पकड़कर उनका विरोध किया।
इस तरह के आंदोलनों की पूरी जानकारी लेखिका रखती थी और अपना पूरा सपोर्ट इन्हें देती थी। अब हम ये जानेंगे कि chipko movement में इन्वॉल्व होने के बाद लेखिका ने कौन-कौन सी अलग-अलग डिफरेंट एक्टिविटीज की। लेखिका लिखती हैं, From Chipko I learned about biodiversity and biodiversity based living economies and protection of both has become my life's mission. Biodiversity का मतलब होता है हर प्रकार के जीवाणु जिन्हें आप एक ही जगह पर एक साथ पाएं, जैसे जानवर, पौधे, बैक्टीरियाज आदि, जिनसे हमारा यह पूरा संसार बना हुआ है। यह सभी जीवाणु एक साथ रहते हैं, पनपते हैं, पलते हैं और वातावरण को बैलेंस्ड रखते हैं। Biodiversity means all the different kinds of life you will find in one area, like different varieties of animals, plants, fungi, and even bacteria that make up our natural world. They all work together in an ecosystem and maintain balance and also support life. तो ये होता है biodiversity. एक और टर्म का इस्तेमाल यहाँ पर हुआ है जो है मोनोकल्चर्स। मोनोकल्चर का मतलब है cultivation of a single crop और growth of a single organism, यानी सिर्फ एक ही तरह की फसल का उगाना या एक ही जंतु को पालना, इसको कहते हैं monoculture. The writer Vandana Shiva goes beyond monocultures. वह मोनोकल्चर में विश्वास नहीं करती, लेकिन biodiversity में उनका अटूट विश्वास है। biodiversity यानी विविधता, वैरायटी लाना, यह प्रकृति को बचाने के लिए बहुत आवश्यक है। कौन सी चीज आवश्यक है? biodiversity. ज्यादा से ज्यादा लोगों तक biodiversity की नॉलेज पहुंचाने के लिए लेखिका ने 1994 में हिमालय के उत्तराखंड की दून वैली में Navdanya Farm शुरू किया। लेखिका किसानों के खेतों में से तरह-तरह की फसलों के बीज इकट्ठा करने लगी ताकि इस फार्म पर वह लोगों को डेमोन्स्ट्रेशन और ट्रेनिंग दे सके।
किस तरह एक ही खेत में अलग अलग तरह की फ़सलें लगाई जा सकती हैं, यह सब वह इस फॉर्म पर सिखाती हैं। साथ ही वह यह भी सिखाती हैं कि किस तरह एक वर्ष में अलग अलग फ़सलें लगाकर तरह तरह की चीज़ें उगाई जा सकती हैं। लेखिका बड़े गर्व से बताती हैं कि आज वह और उनकी टीम 630 अलग अलग किस्म के चावल 150 किस्म की कनक यानी वीट और सैकड़ों अन्य चीज़ों की कंजर्वेशन करके उनको ग्रो करते हैं यानी उनको खेतों में उगाते हैं। यह आंदोलन शुरू हुआ था 1987 में और 1994 में लेखिका ने Navdanya Farm की स्थापना की। इस आंदोलन को शुरू करने का मुख्य कारण था एफॉरेस्टेशन को एनकरेज करना, biodiversity को बढ़ावा देना और organic farming कैसे की जाती है यह किसानों को समझाना। किसानों के साथ मिलकर लेखिका ने पूरे भारत में 100 कम्युनिटी सीड बैंक्स स्थापित किए। चावल की बहुत सी वैरायटीज जिनसे भारत का पूरे विश्व में बोलबाला था, लुप्त सी हो गई थी। इस आंदोलन के द्वारा लेखिका ने अपने साथियों के साथ चावल की तकरीबन 3000 वैरायटीज को बचा बचाया और संरक्षित किया, यानी उन्हें कंजर्व किया। इस आंदोलन से जुड़े हुए लोग किसानों को organic farming के बारे में भी सिखाते हैं। अभी तक किसान फॉसिल फ्यूल और केमिकल बेस्ड पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स का ही इस्तेमाल खेतों में कर रहे थे, पर इस मूवमेंट से जुड़कर उन्हें यह पता लगा कि organic fertilizers which are nourished by sun and soil, इनके द्वारा भी फसलों का पालन पोषण किया जा सकता है, जिससे लोगों की सेहत को कोई नुकसान नहीं होता। लेखिका chipko movement से जुड़ने के बाद ही जंगलों और प्राकृतिक उत्पादकों की वैल्यू अच्छे से समझ पाई थी। इस ज्ञान का सही उपयोग तभी हो पाता जब वह इन बातों को किसानों तक पहुँचा पाती, और ऐसा उन्होंने किया फार्मिंग के क्षेत्र में एक आंदोलन लाकर। उन्होंने किसानों को organic farming farming का मूल्य समझाया, Navdanya Farm की स्थापना करके लुप्त हो रही फसलों जैसे many varieties of rice, wheat and so many other crops को फिर से जीवित किया। तो ये वो सभी एक्टिविटीज थी जो लेखिका ने chipko movement से जुड़कर की।
इस एसे में लेखक लेखिका जो हैं वो nature के राइट्स को ग्लोबल स्टेज पे किस तरह से उसे उजागर किया गया उसके बारे में भी वो हमें बताती हैं। इक्वेडोर विश्व में एक मात्र ऐसा देश है जिसने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स ऑफ़ nature को इंक्लूड किया हुआ है। एक और देश है बोलिविया, जिसने राइट्स ऑफ़ मदर अर्थ का यूनिवर्सल डिक्लेरेशन किया हुआ है। इन दोनों दे, देशों ने यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली को nature और अर्थ के विषय में सोचने के लिए बहुत एनकरेज किया। परिणाम स्वरूप अप्रैल 2011 में जब अर्थ डे सेलिब्रेशंस मनाई गईं, तब यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने एक सम्मेलन का आयोजन किया, जिसमें यह विचार विमर्श किया गया कि किस प्रकार प्रकृति को संभाल कर रखा जा सकता है। इसी सम्मेलन के दौरान एक और टर्म का इस्तेमाल किया गया जो है इको अपार्थीड। अपार्थीड का मतलब होता है रंग भेद, यानी इंसान के शरीर के रंग को देखकर उनमें भेदभाव करना, उनमें डिफरेंस करना। ट्वेंटियथ सेंचुरी में साउथ अफ्रीका में अपार्थीड यानी रंग भेद काफ़ी प्रचलित था। काले और गोरे रंग के लोगों में भेदभाव करके कई कानून और पॉलिसीज़ बनाई गईं। धीरे धीरे रंग भेद के खिलाफ कई आंदोलन भी हुए। इसी अपार्थीड शब्द का नए तरीके से इस्तेमाल किया साउथ अफ्रीका के एक एनवायरमेंटलिस्ट कॉर्मेक कालिनन ने। उन्होंने कहा कि जिस तरह पूरी दुनिया रंग भेद के खिलाफ एकजुट हो गई थी, उसी प्रकार आज हम सबको एक बहुत बड़े और गहरे इको अपार्थीड को मिटाना है, जो इस भ्रम पर फैला हुआ है कि मनुष्य और प्रकृति अलग अलग हैं। कहने का मतलब है कि मनुष्य और प्रकृति एक दूसरे से संबंधित हैं, जुड़े हुए हैं। इन दोनों को हम अलग नहीं कर सकते। एक के विनाश के साथ दूसरे का विनाश होना स्वाभाविक है। अगर प्रकृति पल्यूट होती है, विध्वंस होती है तो मनुष्यों का भी विनाश ज़रूर होगा, अंत ज़रूर होगा। अगर हम दोनों का, यानी प्रकृति और मनुष्यों का भला चाहते हैं तो हमें मिलजुल कर एक साथ, सद्भावना के साथ रहना होगा।
चैप्टर में लिखा हुआ है कि today we need to overcome this wider and deeper eco apartheid which is based on the illusion of separateness of humans from nature. इस तरह से प्रकृति के अधिकारों को ग्लोबल स्टेज पर उजागर किया गया। अब हम बात करेंगे एक अन्य विषय पर जिसको लेखिका ने नाम दिया है the dead earth world view. Industrial revolution के साथ शुरुआत हुई एक नई विचारधारा की। यह विचारधारा थी धरती को मनुष्यों से अलग समझने की। यह समझने की कि धरती केवल मनुष्यों के फ़ायदे के लिए है, उसमें जितने भी खनिज पदार्थ यानी रॉ मटेरियल्स हैं उन पर मनुष्यों का पूर्ण अधिकार है। धरती को मात्र एक डेड मैटर के रूप में समझा जाने लगा। ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि इन कारखानों को चलाने के लिए खनिज पदार्थों यानी रॉ मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ती थी जो केवल धरती में ही पाए जाते थे। इन खनिज पदार्थों का गैर कानूनी तौर पर इस्तेमाल शुरू हो गया। यह एक प्रकार से धरती का शोषण था, यानी exploitation था। So, industrial revolution which encouraged the belief that earth was a dead matter marked the beginning of separation of humans from nature. इसका मतलब है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इस बात में विश्वास रखता था कि धरती मनुष्यों से अलग है, भिन्न है। इसलिए इसके अंदर पाए जाने वाले सभी खनिज पदार्थों पर मनुष्यों का पूरा हक है। ऐसी विचारधारा ने मनुष्यों को प्रकृति से अलग कर दिया था। उस समय के दो फ़ेमस फिलोसोफर्स के नाम हैं फ्रांसिस बेकन और कैरोलिन मर्चेंट। फ्रांसिस बेकन, जिन्हें फादर ऑफ़ मॉडर्न साइंस भी कहा जाता है, इनका मानना था कि विज्ञान और आविष्कार केवल प्रकृति की दिशा ही नहीं बदलते, बल्कि इनमें इतनी शक्ति है कि यह प्रकृति को दबा डालते हैं और उसको अपने अधीन कर लेते हैं। इंग्लिश में इसे हम ऐसे समझेंगे कि science and inventions do not only guide the nature's course but also have the power to conquer and subdue her. Chapter में आगे बढ़ते हुए अब हम ये पढ़ेंगे कि लेखिका को Shri Rabindranath Tagore जी से काफ़ी इंस्पिरेशन मिली और उनसे इंस्पायर होकर उन्होंने अपनी लाइफ में क्या क्या किया।
लेखिका Shri Rabindranath Tagore जी से बहुत प्रभावित थी। Shri Rabindranath जी ने वेस्ट बंगाल के शांति निकेतन में एक शिक्षा केंद्र शुरू किया, जो फॉरेस्ट स्कूल के नाम से जाना जाता था। यह वन विद्यालय यानी फॉरेस्ट स्कूल प्रकृति से प्रभावित था और साथ ही भारतीय संस्कृति को दोबारा से जगाने का भी काम कर रहा था। चैप्टर की एक लाइन है जिसे मैं यहाँ कोट कर रही हूँ। Tagore started a learning center in Shantiniketan, which was known as a forest school, and this school took inspiration from nature and also wanted to create an Indian cultural renaissance. That is, it wanted to give rebirth to the Indian culture. तो ये लाइन मैंने चैप्टर से आपको सुनाई है। 1921 में यह school university में बदल गया। Shri Rabindranath जी को जंगलों से और प्रकृति से बहुत प्यार था। उन्होंने एक निबंध लिखा जिसका नाम था तपोवन। तपोवन में इन्होंने जंगलों के महत्व का बखान किया है। वह लिखते हैं कि भारत के महान पुरुषों के उच्चतम विचार केवल तभी पैदा हुए जब वह प्रकृति के करीब थे। जंगल में सभी पेड़ पौधे, पक्षी और जानवर मिलजुल कर रहते हैं। जंगल हमें यूनिटी इन डाइवर्सिटी का पाठ पढ़ाते हैं। यूनिटी और डाइवर्सिटी एक दूसरे पर निर्भर है। यूनिटी का मतलब है एकता और डाइवर्सिटी का मतलब है विविधता यानी वैरायटी। Diversity in nature का मतलब है प्रकृति में अलग अलग जीव जंतुओं का एग्जिस्ट करना, और डाइवर्सिटी इन ह्यूमन लाइफ का मतलब है अलग अलग जाति, प्रदेश, लिंग, धर्म के लोगों का एक साथ एग्जिस्ट करना। प्रकृति में डाइवर्सिटी होने के साथ साथ एकता भी है। यही पाठ हमें प्रकृति से सीखना है। हमें अपनी जिंदगी में सबके साथ मिलजुल कर रहकर, एक दूसरे को समझकर और बर्दाश्त करके एकता लानी है। इसीलिए इस पाठ में कहा गया है कि it is this unity in diversity that is the basis of both ecological sustainability and democracy. Tagore के मुताबिक जंगल हमें सिर्फ ज्ञान और आज़ादी ही नहीं देते, बल्कि वह सुंदरता और खुशी का भी स्रोत है। साथ ही वह हमें शांति का पाठ भी पढ़ाते हैं। The forest teaches us union and compassion.
जंगल हमें यह भी सिखाते हैं कि सब चीज़ें सभी की हैं। कुछ भी मेरा नहीं है, सब हमारा है। अगर हम यही सोच विचार रखेंगे तो हम सबका जीवन बहुत आसान और शांतिप्रिय हो जाएगा। टैगोर के इन विचारों से लेखिका Vandana Shiva बहुत प्रभावित थी। इसी कल्चर को उन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी, जिसका नाम था the Earth University और जो Navdanya में थी, वहाँ इन सभी विचारों को एडॉप्ट किया। The Earth University के दो फेमस कोर्सेज हैं। फर्स्ट है the A to Z of organic farming and agro ecology and second course है गांधी एंड ग्लोबलाइजेशन। इस तरह से लेखिका प्रकृति से बहुत करीब से जुड़ी हुई हैं। उनकी हमेशा यही कोशिश रही कि किस तरह से कटते हुए जंगलों और उजड़ती हुई प्रकृति को बचाया जा सके। उनके जीवन की जर्नी chipko movement से शुरू हुई तो बस चलती ही गई। तो यह थी व्याख्या इस चैप्टर की। अब हम एंड में इसका निष्कर्ष जानेंगे, यानी हम कंक्लूजन देखेंगे कि इस चैप्टर से हमने क्या सीखा। इस निबंध के नाम से ही हम समझ पा रहे हैं कि लेखिका Vandana Shiva जी ने अपनी जिंदगी में जो कुछ भी सीखा वह जंगलों से ही सीखा। वह बचपन से ही जंगलों के काफी करीब रहीं। उन्होंने जंगलों से डाइवर्सिटी यानी वैरायटी, फ्रीडम यानी आज़ादी और कोएग्जिस्टेंस यानी सबका एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहना, ये तीन चीज़ें उन्होंने जंगलों से सीखी। Once again I am going to repeat, उन्होंने जंगलों से सीखा diversity, फ्रीडम एंड कोएग्जिस्टेंस। 1970 के दशक में chipko आंदोलन प्रचलित हुआ। इस आंदोलन से वह काफी करीब से जुड़ी रही। इन्होंने बहुत सी पदयात्राओं में हिस्सा लिया और अपने लेखों द्वारा भारत के कोने-कोने में जंगलों के महत्व को उजागर किया। इस निबंध में लेखिका ने बहुत से टॉपिक्स को कवर किया है, जैसे chipko movement, monoculture, biodiversity, rights of nature on global stage etcetera. 1994 में इन्होंने Navdanya Farm की स्थापना की। इसके अंतर्गत वह अपने साथी किसानों के साथ भारत के हर उस हिस्से में जाती जहां पर जंगलों को काटा जा रहा था। इन्होंने ऐसी जगह पर नए पेड़ पौधे उगाकर एफॉरेस्टेशन किया।
लेखिका अर्थ डेमोक्रेसी के बारे में बात करते हुए लिखती हैं कि हमें धरती पर रहने वाले सब प्रकार के जीव जंतुओं की एग्जिस्टेंस स्वीकार करनी चाहिए। इन सभी जीव जंतुओं को मनुष्यों की ही तरह इस धरती पर जीने का हक है। वह रविंद्रनाथ टैगोर के विचारों से भी बहुत प्रभावित हैं। According to Rabindranath Tagore, the culture of the forest is the true Indian culture. और लेखिका इसमें पूरा विश्वास रखती हैं। प्रकृति को किस तरह से बचा सकते हैं, कौन कौन सी नई तकनीक फार्मिंग सेक्टर में ला सकते हैं, जैसे transition from fossil fuel and chemical based fuel to organic farming आदि। इन सभी विषयों पर लेखिका ने कई किताबें भी लिखी हैं। यूनिटी इन डाइवर्सिटी में लेखिका का अटूट विश्वास विश्वास है। यूनिटी इन डाइवर्सिटी का कल्चर हमें जंगल ही तो सिखाते हैं। जिस तरह प्रकृति भांति भांति के जीव जंतुओं, कीटाणुओं, पेड़ पौधों के साथ मिलजुल कर रहती है, उसी तरह अगर मनुष्य भी स्वयं को प्रकृति का एक ही हिस्सा समझे तो यह धरती खुशहाली से भर उठेगी। तो यह थी व्याख्या Vandana Shiva जी द्वारा लिखित निबंध Everything I need to know I learned in the forest की। आशा करती हूँ कि आपको यह निबंध मेरी व्याख्या के द्वारा आसानी से समझ आ गया होगा। Happy learning.